नमस्कार दोस्तों, पेनी स्टॉक के सीरीज में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं तीन शेयर और तीनों शेयर कहीं ना कहीं फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है दोस्तों। तो अगर आप कुछ पैसे लगाने चाहते हैं दोस्तों तो जो तीनों स्टॉक लेकर के आओ ना, तीनों स्टॉक का हम लोगों को देख सकते हैं पोर्टफोलियो में रखने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले जो स्टॉक है उसका नाम है गोयनका डायमंड एंड ज्वेल्स। तो जो गोयनका डायमंड की अगर हम गोयनका की बात करें तो इसका कहीं ना कहीं अपर सर्किट ओपन हुआ था और मैंने अपने TELEGRAM CHANNEL पर इसको रिकमेंड कर दिया हूं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किया तो सबसे पहले TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहां पर जिस तरह से आज बजट था और बजट के दिन में हमें क्या करना चाहिए तो वो सारा कुछ हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया और बजट बहुत ही अच्छा रहा दोस्तों। एटलीस्ट मार्केट गिरी नहीं, वही एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो यहाँ पर जो भी बजट से रिलेटेड न्यूज़ थे, आप देखिए निफ्टी ने इस तरह से मोमेंटम दिए, सारा कुछ हम लोग आज के दिन ट्रैक कर रहे थे। तो दोस्तों सबसे पहले बिना देर के TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कीजिए। आइए फ्रेंड्स, हम बात करने वाले गोयनका डायमंड एंड ज्वेल्स की। तो लोगों ने पूछा कि इसका टारगेट कहां पर होगा। जिस तरह से आज हम लोगों ने बाई तो कर लिया, अब बाई करने के बाद इसका टारगेट कहां पर होगा। अच्छा, बाइंग हुआ तो देखिए दोस्तों, कोई भी स्टॉक होता है वो एक तो एनएससी पर लिस्ट होता है और दूसरा होता है बीएसई, वहां पर लिस्ट होता है। तो अगर आप किसी स्टॉक को एनएससी में बाई नहीं कर पा रहे हो तो उसे बीएसई में भी ट्राई करो। फर्क क्या है? फर्क बहुत मामूली होता है। तो हमें ऐसा नहीं सोचना है कि एनएससी में ही हम बाई करेंगे, अगर उसे बीएसई में भी मिलता है तो हम बाई कर सकते हैं। तो गोयनका अगर हम जिस तरह से हम लोग ट्राई कर रहे थे एनएससी में, एनएससी में नहीं मिला और बीएसई में इसका अपर सर्किट ब्रेक हुआ। ब्रेक होने के बाद से दोस्तों इसे एक अच्छी क्वांटिटी हम लोगों ने बाई करके रखा हुआ है। अब बात करते हैं इसका सबसे पहले टारगेट की। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका फंडामेंटल एक बार फटाफट चेक कर लेंगे कि जब हम लोगों ने बाई किया हुआ है इसका तो टारगेट कहां तक हो सकता है। तो दोस्तों देखिए, फंडामेंटल स्ट्रांग जो भी कंपनियां होंगी वही आज नहीं तो कल दोस्तों वही ऊपर जाएंगी, और जिसका फंडामेंटल खराब होगा वो भले थोड़ा बहुत ऊपर तो जाएगा लेकिन उसके बाद से जब नीचे गिरेगा तो नीचे गिरता ही चला आएगा। इस बात को अपने माइंड पर एकदम माइंड में बिठा करके रखना है दोस्तों। और मैं ये बात बार बार क्यों कहता हूँ, क्यों आपको फंडामेंटल पर लेकर के आता हूँ, क्यों यहाँ पर समझाता हूँ, उसे थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए अगर गोयनका को हम लोग देख ही रहे हैं तो सबसे पहले हमें क्या देखना है, सबसे पहले हमें इसका मार्केट कैप देखना है। मार्केट कैप बढ़िया है। वहीं अगर हम प्लेजिंग की बात करें तो प्लेजिंग है नहीं इसमें। तो दो चीजों को हम लोगों को सबसे पहले देखना है। वहीं करंट एसेट्स 784 का है और करंट लाइबिलिटीज की बात करें तो 584, मतलब ये पॉजिटिव है, ठीक है। जो इसकी कर्जे हैं उस कर्जे से ज्यादा करंट एसेट्स है, मतलब जिस दिन भी ये कंपनी अगर डूब जाएगी तो एटलीस्ट अपने बुक वैल्यू के हिसाब से क्या करेगी, ये करंट एसेट्स को बेच करके लाइबिलिटीज चुकाएगी और बुक वैल्यू के हिसाब से हमें वो पैसे रिटर्न आ जाएंगे। तो एटलीस्ट इस इन सब चीजों को ध्यान देना ही देना है। बात करें इस कंपनी को, अगर थोड़ा सा हम लोग इस कंपनी को वैल्यूएट करने की कोशिश करें कि वास्तव में ये कंपनी अभी चार रुपया अट्ठाईस पैसे पर हम लोगों ने बाई किया तो ये कंपनी महंगी या सस्ती है। फ्रेंड्स देखिए बुक वैल्यू कितना है 7.66। तो सबसे पहला टारगेट तो यही होगा तो जो हमारा इसका सबसे पहला टारगेट निकल करके आता है वो टारगेट कितना होगा? टारगेट हम रखेंगे सात रुपया छाछठ पैसा। तो ये तो हो गया बुक वैल्यू का टारगेट। लेकिन विश्वास मानिए कि अगर ये अपने बुक वैल्यू से एक गुना भी ऊपर जाता है दोस्तों तो कितना होगा? सात दूना चौदह और ये साढ़े सात दूना पंद्रह हो जाएगा ऑलमोस्ट। तो इसका पहला टारगेट हम लोग पंद्रह मान करके चलेंगे, ठीक है। इसका पहला टारगेट फिफ्टीन। अब दोस्तों देखते हैं कुछ और चीजें, जैसे प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक। अगर आप किसी कंपनी को देख रहे हैं तो मान लीजिए सब कुछ इसका अच्छा रहे और प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक अगर मान, मान लीजिए पाँच परसेंट ही रहे तो इस कंपनी में थोड़ा सा डाउटफुल हो सकता है कि वाकई में ये ऊपर जाएगी कि नहीं जाएगी, फिर बाद में प्रमोटर होल्डिंग अपना स्टेक बढ़ाएंगे कि नहीं बढ़ाएंगे, ये सब चीज़ें डाउट हो जाती है। लेकिन ऑलरेडी इस कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक 57% है। अब दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, कोई भी कंपनी कोई भी कंपनी ऐसा नहीं है कि कंटिन्यूअस जो है उसका प्राइस ऊपर चलता चला जाएगा, ऐसा नहीं है। और देखिए ऊपर गया तो हो सकता है ये फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आया, फिर ऊपर, तो इस तरह से हायर हाई हायर हाई और हायर लो के फॉर्मेशन में कभी भी स्टॉक ऊपर जाता है, ठीक है। तो इस बात को आप हमेशा अपने माइंड में रखिएगा, नहीं तो होगा क्या, किसी दिन अगर ये लोअर सर्किट लगा तो आपके दिमाग में आ जाएगा अरे क्या खरीद लिया मैंने, क्यों इतना ऊपर खरीद लिया, नहीं तो अगर नहीं खरीदा होता तो मुझे ये चांस देता था। अगर आप ऐसे माइंडसेट वाले हैं तो आप share market में या आप होल्डिंग के लिए प्रॉब्लम आपको हो सकती है। क्यों प्रॉब्लम होगा, जैसे नीचे आएगा बेच दोगे, अब जब ऊपर जाने लगेगा तो उसी में तड़फड़ाने लगोगे कि काश बाई कर लेता, काश बाई कर लेता। नहीं, पैसे कब बनते हैं, जब फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी हमारे पोर्टफोलियो में होती है और फिर उसका जो है मोमेंटम इस तरह से एक बार हाई लो पर हमें बाई करना, फिर हाई गया, फिर उसके बाद लो पर फिर दोबारा ऐड करना, फिर हाई। तो ये सब चीजें देखना है। जब कोई फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी नीचे गिरता है तो वो अपॉर्चुनिटी होती है क्या, बाई करने के लिए, ना कि डर के सेल करने के लिए, ठीक है। तो इन सब चीजों को माइंड में रखिएगा। तो सबसे पहले हम लोगों ने गोयनका डायमंड का बात कर लिए और अगर आप देखेंगे तो इस कंपनी को हमने बहुत पहले रिकमेंड किया हुआ था और उस टाइम पे इसका प्राइस आप विश्वास मानिए बहुत ही कम हुआ करता था, यहाँ पर अराउंड एक रुपया पच्चीस पैसे के पास हुआ करता था और आज के डेट में चार रुपया चला गया। तो चार रुपये पर हमें हाई महंगा है या सस्ता है, सोचिए दोस्तों। देखिए एक चीज याद रखिए कि जब आप यहाँ पर नीचे पे बाई नहीं कर पाए और अगर आपने यहाँ पर बाई कर लिए तो आपके माइंड में जाहिर सी बात है कि इतना मोमेंटम इस तरह से ऊपर चला गया और कहीं नीचे आएगा तो क्या होगा। तो मैं आपको ये सारा कुछ बता दिया हूं, नीचे आएगा तो यहाँ पर एवरेज, यहाँ पर क्या होता है, ए वी जी, एवरेज करने का टाइम होता है, न कि सेल करके बाहर होने का टाइम होता है। तो फंडामेंटल जो भी कंपनी है उसमें नीचे आए और एवरेजिंग का दे, दे, देखिए दोस्तों, मैंने बहुत पहले भी बोला था कि एवरेजिंग किस तरह से किया जाता है। मान लीजिए गोयनका का ही एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। ये चार रुपये पर आ गया, चार रुपये के बाद से जब किसी भी कंपनी का सबसे पहले फंडामेंटल एकदम से स्ट्रांग होना चाहिए, तभी उस कंपनी में एवरेजिंग करिए, नहीं तो उसके अपने हाल पर छोड़ दीजिए। अगर उसमें पोटेंशियल होगा तो ऊपर जाकर के आपको प्रॉफिट देगा, नहीं पोटेंशियल होगा तो वो फिर लॉस भी दे सकता है। बात जो है वो आपके सामने है। तो जिस कंपनी का फंडामेंटल बहुत ही तगड़ा हो, पॉजिटिव हो, उसमें अगर मान लीजिए हम लोगों ने गोयनका डायमंड का देख लिया, इसका फंडामेंटल तगड़ा है, अब वो अगर नीचे आ जाए तीन रुपये पर आ जाए, तो अगर हमने यहाँ पर सौ रुपया लगाया है तो फिर यहाँ पर भी सौ रुपया लगाएंगे। अगर वहाँ से दो रुपये पर आ गए तो फिर हम सौ रुपया लगाएंगे, मतलब तीन सौ रुपया अगर हमें इन्वेस्ट करना है इस कंपनी में तो सौ सौ रुपया करके तीन रुपया। अब ये गिरने की बात है तो हमें एवरेजिंग तभी करना है जब किसी कंपनी का फंडामेंटल तगड़ा हो। अब अगर बात करें, देखिए एमपीएस इंफोटेक लिमिटेड की बात करें, विशेष इंफोटेक इसका नाम है। देखिएगा दो चीजें आपको, एक तो बीएसई में आप अगर इसको सर्च करेंगे तो बीएसई में इसका प्राइस अभी कितना चल रहा है, मात्र साठ पैसा, और कहीं ना कहीं इसका क्या लगा आज, लोअर सर्किट लग गया। तो अब आप देखिएगा अगर वहीं आप एनएससी में इसको सर्च करेंगे तो अराउंड आपको एक रुपये से ज्यादा का प्राइस मिलेगा। तो हम यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं बीएसई का, तो बीएसई में हो या एनएससी में, अगर इसमें लोअर सर्किट लगेगा तो वहां पर भी लोअर सर्किट लगेगा, अगर इसमें अपर सर्किट लगेगा तो एनएससी में भी अपर सर्किट लगेगा। तो हम लोग बेसिकली बात कर रहे हैं बीएसई की। तो बीएसई में अब इस कंपनी का जब लोअर सर्किट लग गया तो हम क्या करें दोस्तों, हम हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल चेक कर लेना है कि वाकई में ये कंपनी ठीक ठाक है कि नहीं है। देखिए सबसे पहले इस कंपनी का देखिए यहाँ पर प्लेजिंग, जो खराब चीज़ है वो सबसे पहले देखेंगे, अच्छी चीज़ें बाद में देखेंगे। तो 46.1% तक का प्लेजिंग, प्लेजिंग है इस कंपनी में। तो प्लेजिंग दो चीज़ें होती है दोस्तों। देखिए प्लेजिंग मतलब सबसे पहले आप समझ लीजिए गिरवी रखना होता है। तो या तो आप अपने, मान लीजिए आपको एग्जाम्पल देता हूं, आपको कोई जमीन खरीदनी हो, कोई गोल्ड खरीदना हो, कोई और बिजनेस करना हो, तो आपके पास अगर उतने पैसे नहीं हैं तो आप क्या करोगे, आप मतलब हम सब यही करते हैं कि हमारे पास कोई गोल्ड हो या कोई चैन हो या कोई और ज्वेलरी हो, तो सोने की दुकान पर जा करके वहाँ पर हम अपने गिरवी रखते हैं जेवर को, और वहाँ से पैसे लेकर के फिर हम लोग यहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं। और जब ये बिजनेस ऊपर जाता है तो फिर इसी पैसे को लेकर के यहाँ पर हम लोग इसको दे देते हैं, पैसे रिटर्न कर देते हैं और फिर अपना बिजनेस ऊपर की साइड में चलता चला जाता है। तो इसे कहा जाता है बेसिकली प्लेजिंग। तो प्लेजिंग दो टाइप की होती है, एक अच्छा प्लेजिंग होता है जो अभी एग्जांपल हम लोगों ने देख लिया, दूसरी बुरी प्लेजिंग होती है। बुरा प्लेजिंग मतलब कि देखिए अब सबसे पहले आप यहां पर समझने की कोशिश कीजिए कि जिस किसी का भी ये कंपनी होगी, मतलब जिसके, अब मान लीजिए आपकी ही ये कंपनी, एग्जांपल लेते हैं हम आपकी कंपनी, और इस कंपनी का मार्केट कैप 226 करोड़ है, ठीक है, इसका वैल्यू अगर हम देखें तो 226 करोड़ है। तो 226 करोड़ दोस्तों एज ए Penny stock मामूली नहीं होता है। क्या आप चाहोगे कि आपकी कंपनी जीरो हो जाए कल के दिन पूरा का पूरा इसका मार्केट कैप से लेकर के? और अगर हम इस कंपनी के एसेट्स की बात करें तो एसेट्स में भी हम लोग देख लेंगे यहाँ पर कितना एसेट्स है। एसेट्स एक करोड़ का एसेट्स है। यहाँ पर आपको दिख गया, ये करंट एसेट्स की बात करें तो 133 करोड़। क्या आप चाहोगे कि आपका 133 करोड़ का जो एसेट्स है, एसेट्स मतलब क्या हो सकती है? इस कंपनी की फैक्ट्री हो सकती है, इस कंपनी के ऑफिस हो सकते हैं, इस कंपनी की जमीन हो सकती है, इस कंपनी की बहुत कुछ ऐसी चीजें जिसकी वैल्यू आगे चल करके बढ़ी, उसे एसेट्स कहते हैं। तो आप क्या चाहोगे कि आपका एक सौ तैंतीस करोड़ का एसेट्स बिल्कुल जीरो हो जाए या माइनस में चला जाए? ऐसा चाहोगे? नहीं चाहोगे दोस्तों, गलती से भी नहीं चाहोगे। तो सबसे पहले हम लोगों ने समझ लिया कि इस कंपनी में जो है इसका मार्केट कैप कितना तगड़ा है, एक सौ, दो सौ छब्बीस करोड़ मार्केट कैप, एक सौ तैंतीस करोड़ का तो ये एसेट्स हो गया। वहीं अगर लाइबिलिटीज की बात करें तो यहां पर दो चीजें हो सकती है। अगर आपका जो ये करंट लाइबिलिटीज है 133 करोड़ से ज्यादा हो जाए, मतलब 133 करोड़ इसका एसेट्स है, और अगर हम बात करें लाइबिलिटीज यही 500 सीआर का लाइबिलिटीज हो जाए तो आप क्या करोगे? तब तो आप यही कहोगे कि यार 500 करोड़ का लाइबिलिटीज कर्जा हो गया और 133 करोड़ भी अगर मैं बेचता हूं तो भी इस लाइबिलिटीज को मैं चुका नहीं पाऊंगा। तो उस दिशा में आप क्या करोगे? उस दिशा में आपका दिमाग यही होगा कि जो प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक है इसको धीरे-धीरे कम करके हम बाहर हो जाते हैं, या अपने स्टेक को और ज़्यादा किसी को गिरवी रख करके पैसे लेकर के धीरे-धीरे बाहर होकर के निकल जाते हैं, इस कंपनी के हाल पर छोड़ दे। तो ये सब चीज़ें आपको समझनी होती है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया कि करंट एसेट्स बहुत ही तगड़ा है, करंट लाइबिलिटीज से मार्केट कैप बहुत ही बढ़िया है। अब इस कंपनी की बुक वैल्यू से थोड़ा सा कंपनी को कंपैरिजन करने की कोशिश करते हैं कि वाकई में ये महंगी है सस्ती है। तो देखिएगा दोस्तों, अभी भी ये कंपनी अपने बुक वैल्यू के पास भी नहीं आया है। अब जिस तरह से इसमें क्या लगा है, ये लगा है लोअर सर्किट। तो अब क्या करना है इस कंपनी में, आप, आप खुद सोच सकते हैं कि अगर आपके पास ये है तो आपको क्या करना है। अब देखिए अगर हम चार्ट की बात करें तो यहाँ पर ये एक ब्रेकआउट था, ब्रेकआउट के बाद से इस तरह से प्राइस ऊपर गया। अब अगर लोअर सर्किट लगा तो हम जो ये चार्ट दिख रहे हैं ना, अरे ये तो इतना भाग गया, अब गिरेगा तो मेरा जीरो हो जाएगा, ऐसे दिमाग में आता है। लेकिन यहाँ अगर वाकई में चार्ट को देख करके पैसे बनते ना दोस्तों, तो बहुत से लोग इस share market में पैसे बना लेते हैं। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कुछ चार्ट को देख करके पैसे नहीं बनते हैं। पैसे तभी बनेगा जब आपको फंडामेंटल किसी कंपनी का मालूम हो। अब फंडामेंटल की बात करें तो आपको बताया ना जिस तरह से फंडामेंटल, अगर आपके पास यहाँ पर पैसे हों, अगर आपको यहाँ पर फंडामेंटल मालूम होगा तो आप कहोगे कि चलो कोई बात नहीं, आने दो आने दो। अब एवरेजिंग भी ऐसा तो है नहीं कि एक दिन लोअर सर्किट मारा तो हमने एवरेजिंग सौ रुपया और डाल दिया, दूसरे दिन मारा तो फिर सौ रुपया डाल दिया, तीसरे दिन लोअर सर्किट मारा तो सौ रुपया और डाल दिया, और बाद में चौथे दिन मारा तो वहां पर हमारे पास पैसे नहीं है। तो ऐसा तो होता नहीं है। और किसी भी स्टॉक में अब जब आप घुसते हैं दोस्तों तो ऐसा तो है नहीं कि आज हमने घुसा और कल के दिन करोड़पति।
ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। तो टाइम देना होता है। जब भी आप किसी स्टॉक को बाई करके होल्ड करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको टाइम देना होता है। उसी तरह से जब ये नीचे आएगा तो यहाँ पर जो लोग भी बाई करके रखे हुए हैं वो एवरेजिंग नीचे की साइड में फंडामेंटल देख करके अपने हिसाब से कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी ये दे ही रहा है, तो हमें अगर हंड्रेड करना है बाई तो पच्चीस पच्चीस करके एक आध हफ्ते में इसको अपना सौ रुपये लगा करके छोड़ देना है लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है फ्रेंड। तो ये हमारी दूसरी कंपनी हो गई। अब हम बात करते हैं तीसरी कंपनी, और तीसरी कंपनी आप सबको पता है कि अगर आप मेरे TELEGRAM CHANNEL पे हैं फ्रेंड्स तो अच्छा अभी तक आपसे बोलना भूल गया कि एक बार लाइक कीजिए दोस्तों, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, आपने लाइक किए और सब्सक्राइब, सब्सक्राइब भी कर लिए। तो यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं इन्वेंचर ग्रोथ। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले इस कंपनी का आप यहाँ पर देख लीजिएगा फंडामेंटल, ठीक है, इन्वेंचर ग्रोथ एंड सिक्योरिटीज। तो इसके चार्ट पर मैं आ जाता हूं, नाम देख लिया आपने, फंडामेंटल थोड़ा सा बाद में देखते हैं। देखिए अब इस कंपनी में यहां पर ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट होने के बाद से हम लोगों ने बाई किया, ऊपर गई कंपनी और इसका क्वार्टर थ्री बहुत ही तगड़ा आया है। तो अगर क्वार्टर थ्री तगड़ा आने के बाद से सारे के सारे स्टॉक ऊपर ही चला जाए तो सब लोग इसी फिराक में रहते हैं कि किस कंपनी का क्वार्टर थ्री रिजल्ट अच्छा आया है, चलो उसको बाई कर लो और अगले दिन करोड़पति बन जाओ। ऐसा होता है क्या? नहीं होता है दोस्तों, ऐसा नहीं होता। अगर ऐसा होता तो हम, आप सबको पता है कि हम लोग किस तरह से ट्रैक करते हैं क्वार्टर थ्री का रिजल्ट या कोई भी रिजल्ट हो या कोई भी न्यूज आए, एटलीस्ट मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट करता ही करता हूं। तो अगर ऐसा होता तो मुझे यहां पर यूट्यूब वीडियो बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। देखिए हमें क्या समझना होता है कि जिस कंपनी का प्राइस दो रुपया ढाई रुपया के पास हुआ करता था और वो कंपनी में इतना बढ़िया मोमेंटम आया, तो मोमेंटम आने के बाद से इस कंपनी ने क्वार्टर थ्री में तगड़ा रिजल्ट दे दिया। अब इस कंपनी को अगर आपको फ्रेश बाइंग करना है अगर, तो ये जब नीचे आए, मतलब हमने ये समझ लिया कि जो कंपनी क्वार्टर रिजल्ट इतना तगड़ा पेश कर सकती है तो उस कंपनी में पोटेंशियल है और ऊपर जाने के लिए, तो ऊपर और कितना जा सकता है जबकि ये नीचे गिरा हुआ है। तो थोड़ा सा हम लोग इसके फंडामेंटल पर आएंगे और फंडामेंटल पे हम लोग समझेंगे कि ये कंपनी किस तरह का बिजनेस है, क्या है इसका, तब हम लोग चार्ट के ऊपर समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों 370 करोड़ की कंपनी, और वहीं अगर हम बात करें तो डेट की बात करें तो 34 करोड़ है, और रिजर्व की बात करें तो 101 करोड़ का रिजर्व है, मतलब डेट फ्री कंपनी है ये, ठीक है। डेट फ्री कंपनी हम लोग इसे कह सकते हैं क्योंकि रिजर्व में जब इसके पास इतने पैसे हैं तो जब चाहे तब ये अपने डेट को फ्री कर सकता है। दोस्तों कुछ लोगों ने सवाल किए थे कि जब ये कंपनी रिजर्व में से यहाँ पर पे कर सकती है तो यहाँ पर डेट क्यों दिखाती है। दोस्तों देखिए ये एक रूल्स होता है कि जो भी कर्जा है या जो भी रिजर्व है आपको दिखाना पड़ेगा। अब इस रिजर्व से आप दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप अपने कर्जे को पे करो, या तो अगर कर्जा है तो रहने दो, इस पैसे से आप डिविडेंट दो जो भी शेयर होल्डर है, या दूसरा अगर आप डिविडेंड नहीं देना चाहते हैं तो कंपनी में ये पैसा लगा करके कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक करिए, बिजनेस को और ऊपर लेकर के जाइए। तो ये हो गया रिजर्व और डेट की बात। तो दोस्तों अब हम बात कर, हम यहाँ पर बात कर रहे थे कि कंपनी ने देखिए यहाँ पर प्लेजिंग है नहीं इस कंपनी में, प्रमोटर होल्डिंग का स्टेक भी 27% है। वहीं अगर दोस्तों इस कंपनी को बुक वैल्यू के हिसाब से दो रुपये बीस पैसा हम देखें और कंपनी दो रुपया आई मीन चार रुपया इकतालीस पैसे पर चल रही है, अराउंड छः रुपया हाई तक भी बनाता, तो अब ये कंपनी कितनी महंगी है? ये कंपनी मात्र दो गुना ही अपने बुक वैल्यू से भागा है। नीचे आ रहा है तो आपको यहाँ पर अपॉर्चुनिटी लग रही है या आप डर करके निकलना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। तो मैं अब चार्ट के ऊपर आऊँगा और चार्ट पर थोड़ा सा और समझ लेते हैं। फ्रेंड्स एक बार प्लीज़ लाइक कीजिए, और जो लोग बच गए थे अभी तक लाइक नहीं किए क्योंकि यहाँ पर दिख नहीं रहा है लाइक बहुत ज़्यादा, तो प्लीज़ एटलीस्ट वन थाउजेंड भी लाइक होता है दोस्तों, तो मैं आपके लिए ऐसे ऐसे फंडामेंटल नॉलेज से लेकर के चार्ट पर भी बहुत सारे वीडियो बनाए, चार्ट को किस तरह से स्टडी करना होता है, और अगर आप मेरा प्रीवियस वाले वीडियो देखेंगे तो मैं चार्ट पर भी बनाता हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा ईजी लग रहा है समझाने के लिए, इसलिए लेकर के आया हूँ, लेकिन मैं चार्ट पर ही, इस चार्ट पर नहीं, लाइन वाले चार्ट पर नहीं, कैंडल वाले चार्ट पर मैं बताना बहुत ही ईजी समझता हूँ। यहाँ पर तो मुझे उतना समझ में नहीं आता, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, फिर बाद में आ जाऊँगा उस चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों देखिए अगर हम इस कंपनी के यहाँ पर प्राइस सेक्शन की बात करें तो ये जस्ट एक प्राइस सेक्शन के पास आ चुका है और यहाँ पर एक सपोर्ट मिलना चाहिए। अगर यहाँ पर सपोर्ट मिलता है तो हमें क्या करना है, हम हमने यहाँ पर देख लिया कि एक सपोर्ट है और इस कंपनी में अगर हंड्रेड रुपये यहाँ पर लगाना है तो यहाँ पर इस सपोर्ट पर पच्चीस रुपये लगा करके बैठ जाएंगे, और जब ये थोड़ा सा और हमें डिस्काउंट दे देगा तो फिर हमारे पास पचहत्तर रुपया अभी भी है। इस पचहत्तर रुपये को कैसे यूज करना है आपको बहुत अच्छी तरह से अभी तक समझ में आ गया दोस्तों। तो इसी के साथ मैं लेता हूं विदा, और वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट multibagger stocks के साथ।